प्रश्न है, हम पंछी उन्मुक्त गगन के इस पाठ के रचयिता हैं। इस पाठ के रचयिता में बताने हैं। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, इसमें मैं आपको केवल सही ऑप्शन बता रही हूँ। तो यहाँ पर शिव मंगल सिंह सुमन जो है वह सही जवाब है। ऑप्शन सी यहाँ पर सही जवाब है, आप नोट डाउन भी कर सकते हो। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, पक्षी कहाँ का जल पीना पसंद करते हैं? पक्षी नल का जल पीना पसंद करते हैं, वर्षा का जल पीना पसंद करते हैं, या नदी झरनों का जल पीना पसंद करते हैं, पिंजरे में रखी कटोरी का जल। तो यहाँ पर सही जवाब है नदी झरनों का जल पीना पसंद करते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बंधन किसका है? बंधन किसका है? तो ऑप्शन है स्वर्ण का, श्रृंखला का, स्वर्ण श्रृंखला का और मनुष्य का। सही जवाब है स्वर्ण श्रृंखला का। बंधन किसका है? सोने की जंजीरों का बंधन पक्षियों के ऊपर है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, लंबी उड़ान में क्या-क्या संभावनाएं हो सकती थी? क्या-क्या संभावनाएं हो सकती थी? हमने पॉइंट पढ़ी भी है, यहाँ पर भी मैं आपको केवल आंसर बता रही हूँ कि ये दोनों बातें हो सकती थी कि क्षितिज की सीमा मिल जाती या सांसों की डोरी तन जाती। ये दोनों बातें यानी सी ऑप्शन यहाँ पर सही जवाब है। उसके बाद हमारा क्वेश्चन आता है कि पक्षी क्यों व्यथित हैं? पक्षी क्यों व्यथित हैं? आप ऑप्शन पढ़िए और साथ-साथ मेरे को जवाब देते जाइए। सही जवाब मैं आपको बता देती हूँ। सारे ऑप्शन सही हैं, यानी कि आंसर डी जो है यहाँ पर सही जवाब है, उपर्युक्त सभी। आप यहाँ पर पोइम को पढ़ भी सकते हो, जिससे आपको सभी क्वेश्चन समझ में आ जाएंगे। देखो, हम पंछी उन्मुक्त गगन के पिंजर बना गा पाएंगे, ये हमारी पोइम है। आप बुक साथ में लेकर के बैठ सकते हो। इसमें देखिए पहला हमारा प्रश्न क्या है कि पक्षी किस रूप में रहना चाहते हैं। पक्षी कौन से रूप में रहना चाहते हैं? वो उन्मुक्त रहना चाहते हैं, यानी कि बंधन में नहीं रहना चाहते हैं। इसी से संबंधित हमारा दूसरा प्रश्न है, पिंजरे में रहकर पंछी क्या नहीं कर पाएंगे? क्या नहीं कर पाएंगे? वो गा नहीं पाएंगे, गाना नहीं गा पाएंगे, उड़ भी नहीं पाएंगे, कुछ खा नहीं पाएंगे। उपयुक्त सभी।
तो आप इसका जवाब देख सकते हो, गा नहीं पाएंगे। तीसरा हमारा प्रश्न है, सोने का पिंजरा भी पक्षियों को पसंद क्यों नहीं आ रहा है? क्यों नहीं आ रहा है सोने का पिंजरा पसंद उनको? क्योंकि वो खुले आसमान में उड़ना चाहते हैं, उनकी आज़ादी छिन जाती है और कैदी के रूप में भी वो नहीं रहना चाहते हैं। तो सारे ऑप्शन यहाँ पर सही जवाब हैं। उसके बाद हमारा प्रश्न आता है कि कनक तीलियों से टकरा टकरा कर क्या हो गया है? कनक यहाँ पर क्या है? सोना है। तो सोने की जो तिलियां हैं पिंजरे की, उनसे टकरा करके क्या हुआ है? तो उनके पंख टूट जाएंगे, उससे टकरा के उनके पंख टूट जाएंगे। कनक शब्द का अर्थ क्या है यहाँ पर? मैंने बताया था अभी आपको, सोना यहाँ पर कनक होता है। उसके बाद कवि और कविता का नाम लिखना है। तो कवि का नाम शिव मंगल सिंह सुमन है और कविता का नाम हम पंछी उन्मुक्त गगन के, यह हमारी कविता का नाम है। फिर हमारा प्रश्न आता है कि इस काव्यांश में पक्षी अपनी क्या इच्छा प्रकट करते हैं? इस काव्यांश में पक्षी अपनी यह इच्छा प्रकट करते हैं कि हमें खुले आकाश में उड़ान भरने की स्वतंत्रता प्रदान की जाए। पक्षी कैसे रहना पसंद करते हैं? पक्षी खुले आसमान में उड़ान भरना उनका स्वभाव है और उसी में जीना चाहते हैं। फिर हमारा प्रश्न है कि पक्षियों के पंख कब टूट जाते हैं? जब उनको पिंजरे में कैद कर लिया जाए तो उनके पुलकित और कोमल पंख पिंजरे की तिलियों से टकरा करके टूट जाते हैं। पक्षियों को सोने का पिंजरा कोई सुख नहीं दे सकता है। पक्षियों को कड़वी नींबोरी क्यों पसंद है? क्यों है कड़वा खाना क्यों पसंद है उनको? क्योंकि वो एक डाली से दूसरी डाली पर जा कर के परिश्रम से, मेहनत से उन्होंने कमाई है, इसलिए उन्हें वो पसंद है। और उसमें प्राकृतिक भोजन जो है उसका, उसमें मिठास जो है वो उन्हें अच्छी लगती है। इसके बाद देखिए स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में ये वाले पैराग्राफ के मैं आपको क्वेश्चंस बता रही हूँ, आपके एग्जाम्स में काफ़ी काम आने वाले हैं। तो सभी प्रश्नों को आप लिख करके नोट डाउन कर लीजिए ताकि एक भी प्रश्न आपका रह ना जाए। तो प्रश्न है कि पिंजरे में पक्षी क्या-क्या भूल जाते हैं? क्या भूल जाते हैं वो? जवाब है अपनी गति और उड़ान वो भूल जाते हैं। उनको उनकी गति का ज्ञान नहीं होता है क्योंकि उड़ना वो बंद कर देते हैं। उसके बाद है पक्षी क्या सपना देखते हैं? वृक्ष की फुनगी पर झूला झूलने का सपना उन्हें आता है। प्रश्न है फुनगी का क्या अर्थ है? पेड़ की जो सबसे ऊंची चोटी होती है उसका सिरा होता है, उसे फुनगी यहाँ पर कहा है। पिंजरे में कैद पक्षियों के साथ क्या हुआ?
सभी कथन सही हैं, यानी कि वो दुखी भी हो गए, उन्हें अपनी भावना भी दबानी पड़ी, बंद कर जीवन जीने को वो मंजूर हो गए। लाल किरणों की सी चोंच से क्या तात्पर्य है? सही जवाब है सूर्य की किरणों जैसी लंबाई लिए हुए चोंच। अनार के दाने किसके प्रतीक हैं? अनार के दाने आसमान के तारों के प्रतीक हैं। कविता का नाम और कवि का नाम मैंने अभी आपको बताया था। पक्षी अपनी स्वाभाविक उड़ान कब भूल जाते हैं? जब उन्हें पिंजरे में बंद कर दिया जाए। पक्षी किस झूले की बात कर रहे हैं? वो पेड़ की फुनगी पर बैठ करके झूलने की बात कर रहे हैं। किसके क्या अरमान थे? पक्षियों के अरमान थे कि वो नीले नीले आकाश में दूर तक उड़ते और आकाश की सीमा तक जाना चाहते थे। चोंच को किसके समान बताया था? लाल किरणों के समान। पक्षी क्या चुगना चाहते हैं? अना, तारों के अनार के दाने चुगना चाहते हैं। फिर हमारा पैराग्राफ आता है कि सीमाहीन क्षितिज से। इस पैराग्राफ के प्रश्न हैं। इसमें पहला प्रश्न है, पक्षी किसकी सीमा पाना चाहते हैं? नीले आसमान की सीमा को पाना चाहते हैं। फिर आता है कि उपरोक्त पद्यांश में पक्षियों की क्या इच्छा है? उनकी इच्छा है कि वो आकाश को छू लें। फिर हमारा प्रश्न है, पक्षियों का क्या प्रण है? कि क्षितिज मिलन करेंगे या तो प्राण ही त्याग देंगे। ये उनका प्रण है, निश्चय है। फिर प्रश्न है, क्षितिज को कैसे बताया गया है? क्षितिज कैसा है? सीमाहीन है, उसका कोई सीमा ही नहीं है, आकाश की कोई सीमा नहीं है। लाल किरण की चोच में कौन सा अलंकार है? उपमा अलंकार यहाँ पे तुलना की गई है, इसलिए। अकुल उड़ान शब्द का क्या अर्थ है? उड़ने की अधीरता, यानी वो व्याकुल हुए हुए हैं उड़ान उड़ने के लिए। कवि और कविता का नाम मैंने आपको अभी बताया था। पक्षी किससे होड़ा होड़ी करना चाहते हैं? पक्षी असीम क्षितिज से होड़ा होड़ी करना चाहते हैं, यानी कि लंबी उड़ान भरना चाहते हैं। पक्षी क्या नहीं चाहते हैं? उनकी ना तो घोंसले की इच्छा है, ना टहने का आश्रय है, इन्हें भले ही छीन लिया जाए। पक्षी अपने उड़ने के अधिकार को बचाने के लिए क्या क्या करने को तत्पर हैं? तो वो घोंसला और पेड़ की डालियों पर दिया गया आश्रय भी देने को तैयार हैं, लेकिन उड़ने का जो अधिकार है उसे छोड़ना नहीं चाहते हैं। काव्यांश से क्या शिक्षा मिलती है? काव्यांश से हमें शिक्षा मिलती है कि हमें आज़ादी का महत्व समझना चाहिए और अपने प्राणों की बाजी लगाकर इसकी रक्षा करनी चाहिए।
इसी तरह के और वीडियोस के लिए देखते रहिए चैनल और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, बेल बटन भी आप प्रेस कीजिए ताकि सभी जो चैप्टर्स हैं आपको समय पर उनका पता चलता रहे। और जो भी चैप्टर आपको समझ नहीं आ रहा है तो वो मुझे ज़रूर बता देना, कोशिश करेंगे कि आपको समझाने की, हम उसे समय पर जो आपके एग्ज़ाम से पहले पहले समझाने की कोशिश करेंगे। Thank you for watching.